हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। आ, इस वीडियो के अंदर हम Redux with like API with Redux देखने वाले हैं, जिसके अंदर हम एपीआई से डेटा निकालेंगे और Redux का यूज़ करेंगे, डेटा को Actions और लाइक Reducer के जरिए पास करेंगे और Store में सेव करेंगे। ठीक है, तो वीडियो को पूरा देखना, अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो इस ऐप के अंदर मेरा ऑलरेडी Redux का सेटअप है, क्योंकि बेसिकली अगर आप एपीआई के साथ डेटा लाइक डेटा निकालने वाले हो तो जाहिर सी बात है कि आपने Redux का सेटअप तो कर लिया है। ठीक है, तो Redux का सेटअप ऑलरेडी है, मेरे मल्टीपल Reducers ऑलरेडी इस ऐप के अंदर आ, मेरे यूज हो रहे हैं। और ये जो ऐप है ये ग्रॉसरी ऐप है, ई कॉमर्स ऐप है, जो ऑलरेडी लाइक आज ही मैंने जिसका वीडियो डाला है ई कॉमर्स ऐप, उसका ही आ, ये कोड है जिसके अंदर हमने Redux ऑलरेडी सेट कर रखा है। अब हम इसी के अंदर देखेंगे कि कैसे हम डेटा से एपीआई लाइक एपीआई से डेटा निकालेंगे और उसको Redux के जरिए Store में सेव कराएंगे। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ मैं जो एपीआई यूज़ करने वाला हूँ वो एपीआई है हमारी, ये फेक एपीआई है Store की। तो इसके अंदर यहाँ पे आप देख सकते हो गेट ऑल प्रोडक्ट्स की एक एपीआई मुझे दिख रही है। तो यहाँ से क्या कर सकते हैं, देखो फेच का कोड है, ये कोड हम लेंगे और यहाँ से क्या है प्रोडक्ट्स हमारे निकलेंगे, तो ये कोड हम यहाँ पे लेंगे। ठीक है, और इस ये एक स्क्रीन है जो करेंटली यहाँ पे आप देख सकते हो एम्प्टी एक स्क्रीन दिख रही है, गेट डेटा स्क्रीन, यही एक स्क्रीन है। तो इसी स्क्रीन के अंदर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें यह क्या करना होगा, अगर मैं डेटा निकाल लें तो सबसे पहले एक यूज इफेक्ट लगाना होगा और उस यूज इफेक्ट को इस तरीके से देंगे, यहाँ कंडीशनल वाइज होगा। ठीक है, यहाँ पे एक कॉन्स्ट get data करके एक मेथड हमें बनाना है और इसके अंदर ये कोड डाल देना है। इतना तो आपको पता ही चल गया कि हाँ ये कोड फैच वाला है जिसके अंदर ये यूआरएल है जिससे डेटा निकल रहा है। रिस्पॉन्स विदाउट जेसन निकलता है तो उसको हमें क्या करना, कन्वर्ट करना पड़ता है, जेसन फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता है और उस जेसन फॉर्म में यहाँ पे हम रिटर्न कर देते हैं कंसोल। ठीक है, अब ये चीज़ क्या है, ये बिना async await है, ये प्रोमिसेस के हेल्प से है। ठीक है, अब हम इस पहले हम एक बार देख लेते हैं, इस फंक्शन को यहाँ पे कॉल कर लेते हैं और देखते हैं डेटा हमारा निकल रहा है या नहीं निकल रहा। ठीक है, तो मान लो ये get data में मैंने यहाँ कॉल कर दिया और ये कंसोल हो रहा है जेसन, तो हम यहाँ देखेंगे तो I think ये है, ओके देखो डेटा तो आ रहा है, यहाँ देख सकते हैं ये डेटा आ रहा है, ये वाला। ठीक है, आ, तो ये डेटा तो आ रहा है। अब इस डेटा को यहाँ से आ रहा है तो हम क्या करेंगे, इससे async await की हेल्प से पहले हम डेटा निकालते हैं, तो यहाँ पे क्या करेंगे, असिंक ऐड कर देंगे और इस then वाली ये जो R E S JSON वाला इसको कॉपी कर लो, बाकी कोड को हटा दो, ठीक है, क्योंकि हम async await से करने वाले हैं। तो यहाँ const R E S await इस तरीके से रख देंगे। अब इससे क्या होगा कि जो भी रिस्पॉन्स इस API का है वो कहाँ आ जाएगा, इस रिस्पॉन्स के अंदर आ जाएगा। हम एक और const data equals to await और ये रेस डॉट जेसन जो भी हमारा रिस्पॉन्स यहाँ मिला है उसको हमने जेसन में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है, async await का यूज़ करके। अब इस डेटा को हम अगर हम प्रिंट कराएंगे तो मान लो कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे आप देखोगे इस डेटा को अगर हम प्रिंट कराएंगे तो ये डेटा ईजिली आ जाएगा। मान लो इसके साथ मैं कुछ की और ऐड कर देता हूँ, इससे हमें समझ में आए कि ये यही वाला डेटा मैंने डेटा नाम का एक स्ट्रिंग भी ऐड कर दिया, ठीक है, इस तरीके से। अब हम देखेंगे तो यहाँ पे देखो डेटा नाम का एक एरे आ रहा है जिसके अंदर ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं इसको जेसन, यहाँ पे एक एरे आ रहा है, जब मैं data JSON JSON dot stringify करूँगा और इसके अंदर जब डेटा को डाल दूंगा तो ये ऑब्जेक्ट भी क्लियरली ओपन हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये डेटा आ रहा है जिसमें हमें यहाँ देखो डेटा मैंने लगाया ये आ रहा है और पूरा एकदम से एरे ओपन हो गया है। तो यहाँ डेटा हमें मिल रहा है। अब इससे हम इस डेटा को हमें Redux के जरिए सेव करना होगा। तो हमें क्या करना होगा, सबसे पहली चीज़ एक्शन बनाना होगा। एक्शन कैसे, export get const get data method, मतलब जो डेटा निकालने हैं वो वाला मेथड है। और इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, डेटा जो भी वहाँ पे निकला है वो मैं पास करवा लूँगा, ठीक है। और इसको एज एक्शन लेना है तो यहाँ पे पहली चीज़ होगी टाइप। टाइप के अंदर हम क्या डाल सकते हैं, get data, और पेलोड, पेलोड में हमें क्या देना है, जो डेटा यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, ये हो गया। तो ये तो हमारा एक्शन बन गया। अब बात करते हैं Reducer की। तो यहाँ पे ऑलरेडी हमने बहुत सारे रिड्यूसर्स बना रखे हैं इस Reducer वाली फाइल में, तो एक Reducer और ऐड कर देते हैं जिसका नाम रख देते हैं A P I reducer, A P I reducer dot J S, ठीक है। अब जो भी हमने ऑलरेडी रिड्यूसर्स बना रखे हैं बहुत सारे, इनको कॉपी पूरा करो और यहाँ पेस्ट करो, और जो चीज़ हमें यूज़ करनी है वो हम रखेंगे, बाकी सब हटा देंगे। जैसे कि मान लो हमें Actions की यहाँ फिलहाल कोई ज़रूरत नहीं इस तरीके की, और ये इतनी सारी कंडीशन है इनकी भी ज़रूरत नहीं है हमें, ठीक है, ये इसकी भी ज़रूरत नहीं है हमें। और मान लो ये get data ऑलरेडी है, चलो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी कर रखा था इसलिए मैं get data नाम का जो मैं एक्शन का नाम है वो get data रहेगा, ठीक है। और एक्शन से जो पेलोड आ रहा है वो डेटा यहीं रहेगा, स्टेट ये है, यहाँ पे इसको कर देते हैं API, आ, क्या नाम है इसका, API reducer ठीक है। और बाकी जो रिटर्न स्टेट हो रहा है वो सारी चीज़ें हैं, इसको सेव कर लो। ये हमारा Reducer बन गया है जिसमें देखो स्टेट आ रही है, इनिशियल स्टेट है, एरे, एम्प्टी एरे, और यहाँ पे गेट डेटा जो एक्शन है उसके साथ जो भी एक्शन में पेलोड आ रहा है, पेलोड कौन सा आ रहा है, यहाँ पे ये डेटा हम भेज रहे हैं, तो ये एक एरे आएगा, तो यहाँ पे जो एरे आएगा वो वैसे ही हमें तो सेम एरे रिटर्न करना है, ठीक है। तो ये हमारा Reducer बन गया। और जब Reducer हम बना लेते हैं तो हम क्या करते हैं, Store में जाके उस Reducer को हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। यहाँ पे आ नहीं रहा तो हम क्या करेंगे, import API reducer call कर लिया, और जहाँ पे हम रूट Reducer बना रहे हैं उसमें यहाँ पे API Reducer को ऐड कर दिया, ठीक है भाई। अब हम क्या करेंगे, जब हमने एक्शन बना लिया तो इस एक्शन को कहीं ना कहीं तो कॉल करना पड़ेगा ना, डिस्पैच कहाँ करेंगे, तो जहाँ पे हम ये डेटा API से निकाल रहे हैं, ठीक है, async await की हेल्प से हमने डेटा निकाल लिया। अब डेटा क्या आया, ये आया ना, तो इस डेटा को, ये एक एरे है, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे डिस्पैच कॉल करूँगा। और डिस्पैच कैसे बनता है, हमें यहाँ पे एक कॉन्स्ट वेरिएबल बनाना पड़ेगा, क्या, डिस्पैच, और ये कहाँ से आएगा, यूज डिस्पैच से, ठीक है, जो एक हुक है रिएक्ट Redux का। यूज डिस्पैच से मैंने डिस्पैच निकाल लिया, यहाँ पे डिस्पैच कॉल करो और इसके अंदर कौन सा मेथड कॉल करेंगे, get data method. One second, कहाँ गया इसको, मैंने शायद सही से सेव नहीं हुआ, इसको हम कॉल कर देते हैं get data method. One second, export const सही है तो सेव कर दो भाई। ये कॉल नहीं हो रहा है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे const get data method from import करेंगे, ठीक है, from actions redux actions, actions हम क्या निकालेंगे, गेट डेटा मेथड, ओके। और गेट डेटा मेथड यहाँ आ रहा है तो इसके अंदर में क्या पास करना पड़ेगा, डेटा, तो ये डेटा यहाँ पे आ रहा है, ये वाला डेटा हमने पास कर दिया, ठीक है। अब ये डेटा हमने पास कर दिया और ओके, redux Actions क्या आ रहा है ये, this file exist, के दोबारा से ओपन करते हैं इसको। ओके ठीक है, तो मान लो अब क्या हो गया, यहाँ से मैंने डिस्पैच तो कर दिया डेटा, और ये डिस्पैच भी हो गया, api Reducer के अंदर आएगा, और यहाँ से action dot payload as a return हो जाएगा न्यू स्टेट, और यहाँ पे Store में चला जाएगा क्योंकि मैंने यहाँ पे api Reducer को कर दिया ऐड। ठीक है, अब बात करते हैं ये डेटा आ रहा है या नहीं आ रहा है, वो कैसे पता करेंगे। तो यहाँ पे क्या करते हैं, हमने सेव तो एक बार करी है, तो यहाँ पे हम const data from API ऐसे ही एक वेरिएबल ले लेते हैं। वो क्या करेंगे, उसमें यूज सेलेक्टर का यूज करके मैं स्टेट से क्या करूँगा, कौन सी स्टेट है, API reducer state dot API reducer. अब इसके अंदर क्या, अगर वो एरे सेव हुआ होगा तो आ रहा होगा, तो यहाँ पे क्या करेंगे, कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे एपीआई वो सॉरी data from Redux इस तरीके से यहाँ पे ऐड कर देते हैं। और यहाँ पे क्या कर देंगे, data from api को इस तरीके से कॉल कर लेंगे और देखते हैं यहाँ पे हमारे कंसोल में डेटा आ रहा है या नहीं आ रहा है। Data from Redux, ये देखो हमें एक एरे मिला जिसके अंदर मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स हैं। तो इसको क्या कर सकते हैं हम, आ, ये है ना, कहाँ गया ये, तो इसको मैं as a JSON dot stringify उसके अंदर मैं डाल दूंगा। ठीक है, जब मैं इसको डालूंगा तो इसको मैं सेव करूंगा, तो यहाँ पे देख सकते हो आप data from Redux, और ये देखो एक एरे आ गया। ठीक है, इसका मतलब ये क्या, डेटा सेव भी हो रहा है और डेटा हमारा यूज सेलेक्टर की हेल्प से हम निकाल भी पा रहे हैं। ठीक है, तो ये एक Quick Video था Redux का, जिसमें हम api से डेटा निकाल रहे हैं, लाइक डेटा सेव कर रहे हैं Store के अंदर और वहाँ से निकाल भी पा रहे हैं। ऐसे आप सेम हर टास्क को कर सकते हो इस तरीके से। और यहाँ पे मैंने async await यूज किया है, ठीक है, प्रोमिसेस किया, async await यूज किया है मैंने, तो आप इस तरीके से कर सकते हो। ठीक है, तो ट्राई करो, अगर कुछ दिक्कत आती है तो मुझे कमेंट में बताना। बाकी अगर वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो अभी कभी लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।